मुझे ब्योंडी शेहर के संगटन की हर फैसले लेने का जो है वो फैसला लेने का अधिकार दे दिया है इंशाला बहुत जल पुलिन मजली से त्यादिल मुस्लमीन के नौजवानों के प्रसिद नेता आधर्णी अभीबे मिल्लत अक्बरुदिन अवीज साब योंडी शेहर आएंगे सबसे पहले सभी पत्रकार बंदों का पुलिन मजली से त्यादिल मुस्लमीन व्योंडी शेहर जिला यूणिडी की तरफ से खेर मगदम है स्वाकत है थांक्यू अधियरी मच मजलिस एत्यादिल मुस्लमीन व्यूंडी शेहर जिल्ला का एक्सिस्ट मंडल मेरे नेतुत में व्यूंडी मद्दार छेत्र के इंचाज हबीवे मिल्लत वो तेलंगाना लिजिस्ट्यू असेम्बली के मले वो फ्लोर लिडर अकबर उद्धिन अविसी साब से हमने मुलाकात क मुलाकात का मकसद ये था कि आगामी जो भी चुना होने जा रहे हैं उसमें मजलिस एत्यादिल मुस्लमीन का जो धोरण है वो जन जन तक पहुचाने के लिए व्यूंडी शेहर में एक जन सबा होनी जरूरी है मजली से त्यादुल मुस्लमीन के शिष मंडल ने आदर्णी हबीबे मिलत अक्बरुदिन अविशी साथ से बियोंडी सहर में जन सबा में उपस्तित रहने का आगरा किया है हमने उन्हें निमंतरंड दिया है और इन्शालला बहुत जल्द कोलिन मजली से त्यादुल मुस्लमीन के नौजवानों के प्रसिद नेता आदर्णी हबीबे मिलत अक्बरुदिन अविशी साथ बियोंडी शेहर आएंगे उक तोसर पर मजली से त्यादुल मुसलमीन के बियोंडी शेहर जिला कारेकर्णी की आपने सोध लिया और मजली से त्यादुल मुसलमीन के बियोंडी शेहर के संगटन को मजीद मदबूत बनाने के लिए तलकीन किया अभी पे मिलत अक्बर उदिन आवेसी साहब का कहना है कि अगामी विधान सभा चुनाओ से पहले मजलिस इत्यादिल मुसलमीन का ब्यूंडी शेहर में संगटन कुछ इस तरह होना चाहिए कि मजलिस इत्यादिल मुसलमीन को कामयाभी मिल सके इसी के चलते उन्होंने बियनडी शहर में मजलिस इत्यादिल मुसलमीन के संगटन को पुनर संगटित करने हे तू मुझे बियनडी शहर के संगटन की हर फैषले लेने का जो है वो फैषला लेने का आदिकार दे दिया है महारास्ट्रा के मजली से त्यादुल मुस्लमीन के प्रमुकों को इस बात की इतला कर दिये इसी के चलते आज कुली मजली से त्यादुल मुस्लमीन बियोंडी शेहर जिल्ला कारे करणी ने बियोंडी शहर के वो सारे पुराने कारे करता जो एक्टिवली पार्टिसिपेशन कर रहे हैं पार्टी के लिए ऐसे सारे कारे करताओं को जो है एहम जिम्मेदारी देने का फैसला किया है इन्शालला बहुत जल्द बियोंडी शहर में अभीवे मिल्लाद अक्बर अवेसी साहब का जल्से आम होगा साथी उस मिटिंग में इस बात पर भी चर्चा हुई कि बियोंडी शहर में पार्टी के संगटन को पुनर गटित किया जाए 2021 में जब से मजलिस इत्यादल मुस्लमीन का बियोंडी शहर जिला कारगुजार सदर मुझे बनाया गया तब से लेकर आज तक संगटन पर हमने जो भी काम किया है वो बियोंडी निजामपूर मानगर पालिका को मद्गे नजर रखते हुए किया था लेकिन उन्फॉटनिटली पिछले तेर्ड साल से बियोंडी मानगर पालिका के चुनाओ नहीं हुए और चुनाओ नहीं होने के कारण वो कारे करता या वो पदधिकारी जो चुनाओ लड़ने के लिए या चुनाओ लड़ना आने के लिए पार्टी से जुड़े थे वो आफ लाइन हो गए है और क्योंके आने गामी विदान सवा चुनाओ है जिसमें मजलिस इत्यादुल मुस्लमीन की जीत के इमकानाथ बहुत ज्यादा है इसलिए मजलिस के इत्यादुल मुस्लमीन विएटि शेयर जिल्ला संगटन को पुनर गटित करने की जरुवत है मजलिसे त्यादुल मुसलमीन बिहंडी के इंचाज हभीबी मिल्लत अक्बरुदी नवीसी साहब ने मुझे इस बात की जाद दी है कि दुबारा संगटन को रियाउगनाईज किया जाए और एक अच्छा संगटन सामने रखा जाए मुझे उन्होंने सारे फैसले लेने का अधिकार दे दिया है चुनाओ आते आते जो भी बिहंडी शेहर में पार्टी की नीतिया तैह होंगी वो निश्चित करने का उन्होंने अधिकार मुझे दिया है इसी के चलते पुल इन मजलिसे त्यादुल मुस्लमीन के बियोंडी शेहर जिला संगडन में आज हम फेर बदल करने जा रहे हैं आज मजली से त्यादुर मुस्लमीन के बियोंडी शहर जिला महा सच्विपत पर आदर्णी अब्दुल्ला संजरी साब को न्यूक किया जाता है साथी बियोंडी शेहर जिला यू अद्धिक्ष पत पर आदर्णी बियोंडी शेहर के सीनिर मुस लीडर हमजा सिद्धिकी साब को यू अद्धिक्ष बनाया जाता है इसी के साथ बियोंडी शहर जिल्ला कारेकर्णी में बियोंडी पूर विदानसभा के अद्धिक्ष पत पर आदनी डॉक्टर बिलाल अंसारी और बियोंडी पश्चिम विदानसभा के अद्धिक्ष पत पर बियोंडी शहर के दोहजाद तेरह से पार्टी के लिए सक्री कारे करता आदनी फरिद उला खान साब को बियौंडी पस्ठी मुदां सभा का अध्द्स बनाय जा रहा है इसे साथ बियौंडी शहर में हमारे नौ नू begins अध्द्स अधनी हम्जा सिद्दीकी तर्वा युआ पूर विदान सबा अद्देक्स पत पर कलीमुल्ला अंसारी और पच्छी मिदान सबा अद्देक्स पत पर अनीश शेख साब को न्यूक किया जाता है जैद मलिक साब को युआ महासचियू और मौतरम सहब अंसारी साब और खौजा शेख साब को मायाम बियूंडी शेख जिला युआ उपद्देक्स पत पर न्यूक किया जाता है साथी एड़ोकेट फैदान अंसारी साब जो के मजलिस इत्यादिल मुस्लमीन में पिछले दो साल से सकरिता के साथ काम कर रहे हैं उनको संगटन में एक अलग जिम्मेदारी देते हुए उनको लीगल सेल का बियूंडी शेख जिला अद्देक्स पत पर न्यूक किया जा रहा है हमारे एक साथी मुस्तकीम मौमिन जो के वैपारी संगटन के लिए काम करने के लिए चुक है और उनकी प्रस्तावना पर एक नया संगटन एक नया सेल का विबाग का गटन किया जा रहा है जिसमें मुस्तकीम मौमिन को M.I.M. बियूंडी शेख जिला अद्देक्स इस क्रेब डीलर विबाग इसका उनको बियंडी शहर जिला अद्देक्स पत्र न्यूक किया जाता है ये जिसारी न्यूकती करने का मकसद सिभ यह है कि बियंडी शहर में मजलिस इत्यादिल मुसलमीन का जो धोरण है कि मजलिस एत्यादुलमूमीन की दोनों ही बियंडी शेहर की दोनों ही विदानसवा जीतना चाहती है हम पूरी ताकत के साथ 2014 से मजलिस के लिए तन्मंधन से काम कर रहे हैं 2014 में हमारे हालात ये थे कि हमारे पास बार बार दावत देने के बावजूद मजलिस एत्यादुलमूमीन से कोई उमिद्वारी लड़ने को तैयार नहीं था लेकिन ऐसे वक्त में जब मजलिस एत्यादुलमूमीन के कारकुनान चुनाओ लड़े तो दोनों ही कारकुनान को बियंडी शेहर की आवाम ने बीस एयर होट से नवा जा था और 2000 ये जर्नी 2014 से जब 19 के बीच में बड़ी तो मजलिस एत्यादुलमूमीन का जो संगटन था मेरे ही नेतुत में ऐसे हालात थे कि बियंडी शेहर में रास्टवादी कॉंग्रेस पार्टी का अध्यक्ष भी एमाइम से टिकिट मांगा कॉंग्रेस का मौझूदा से हो सदर है माजी में आमदार थे उन्हों ने भी एमाइम से टिकिट मांगा कॉंग्रेस है और न्सीपी के चार से पांच निगर से होक्त एमाइम से टिकिट मांगे थे तो 2019 में 17 कैंडियेडों ने जो के अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी से बिलॉंग करते थे मजली से त्यादुर मुस्लमीन से चुनौर लड़ने के लिए चुक थे और आपने देखा कि 2019 में 25 में मजली से त्यादुर मुस्लमीन ने 44 जार उड़ पाये थे और हमारे सद्र बैरिस्ट्रा सदावेशी साहब की एक अपील पर बियोंडी पूर विदान सावा में एक आमदार बना था तो हमारा यहां बैटे हुए पाटी के सभी जिम्मेदान का एक ही दोरण है कि मजली सको कैसे जीताना इसी मकसद से हम फिर एक नया संगटन एक नया पुनर गटित कर रहे हैं ऐसा नहीं है कि वो जो आफलावीं हो गया कारे करता हुआ हमारे कारे करता नहीं है वो भी हमारे पददिकारी हैं वो भी हमारे साती हैं उनकी जो भी कुर्बानिया हैं आज तक पार्टी के लिए दी हैं उनको हम सलाम करते हैं शुक्रिया अदा करते हैं और आने वाले वक्त में जो भी वक्त पार्टी की दे सकते हैं उसके लिए वेलकम है हमने देखा है कि बियोंडी शेर में पिछले 30 साल में समाजवादी कॉंग्रेस और रास्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के नेता जो जीते विदायक बने या मापॉर बने इन्होंने बियोंडी शेर को सी ब्लूट खाया है बियोंडी शेर की अवाम एक नए परियाय के रूप में मजलिस इत्यादूल मुसलमीन को देख रही है तो हमारा करता भी बनता है कि मजलिस को जीत दिलानी के लिए क्या हम उप्योग क्या अच्छा कदम हम उठा सकते हैं हम करें देखें मजलिस इत्यादूल मुसलमीन वाही देशी पॉलिटिकल पार्टी है जिसमें लोग सीव और सीव जजबात पे जुड़े हुए महबत में जुड़े हुए एक मिशन को कामियाब करने के लिए जुड़े हुए हम यह देखते हैं कि जो मुझसे इत्तिफाक नहीं रखते जब असद अवेसी साहब आते तो सारे दीवाने रोड़ पे आते सबी मजलिस के कारकुनान हैं हम इनसान है हो सकता है एक दुस्य को पसंद नहीं करते हूं लेकिन सबकी पसंद बैरिष्टरा असद अवेसी है और बैरिष्टरा असद अवेसी का जो चितर है अकबर अवेसी साहब की जो कलपना है काम की उसी को दोग के लोग आज मजलिस इत्यादुल मुस्लमीन का साथ दे रहे हैं समाज के लिए जो काम किया है वो काबिल है कुबूल है 2023 बोर्ड एक्जाम में 24 स्टूदेंस ने डिफरेंट सब्जेक्ट में 90 प्लस मार्क्स स्कोर किये यहां डिजिटल बोर्ड पर टीचिंग होती है बेल आइकन दबाना ना बुले